हे गाइस देखो कुछ ऐसी कंपनी है जो लगभग कोविड से भी बहुत तेज भाग रही है, मतलब उसका शेयर का प्राइस इस तरीके से ऊपर भाग रहा है कि उसको पकड़ना मुश्किल है। अगर कंपाउंडिंग की बात कर लेते हैं तो केवल अगर 1 लाख रुपए अगर आपने डाला होता तो मतलब एक दिन के हिसाब से अगर वो स्टॉक भाग रहा है तो मुझे लगता है कि वो 50 लाख तो निकाल के दे देता है, कंपाउंडिंग में आपको बता रहा हूँ, सही है। तो कुछ ऐसी कंपनियां कुछ ज़्यादा ही भाग रहे हैं और भाई ये भाग ही नहीं रही है, समाज सेवा में भी बहुत सामने आ रहे हैं भाई, मतलब हमारे देश को सेवा करने के लिए भी बहुत ज़्यादा जो है एक तरीके से हेल्प कर रहे हैं, सही है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, तो मैं आपको बता देता हूँ मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जहाँ पर मैं वीडियो अपलोड करके आपको बताता हूँ। वहाँ देख सकते हैं मैंने एक पेनी स्टॉक्स का वीडियो बताया। अब इसमें खास क्या आप समझ सकते हो, एक रुपये से भी नीचे, मतलब ये 50 पैसे से भी नीचे स्टॉक दौड़ रहा है। प्रमोटर्स ने लगभग 36% तक अपनी हिस्सेदारी बढ़ा ली है, मतलब बहुत ज़्यादा। एक भी स्टॉक यहाँ पर प्लेज देखने को नहीं मिल रहा। और ऊपर से सबसे बड़ी बात तो ये स्टॉक डेट फ्री भी है, मतलब काफ़ी हद से ज़्यादा मुनाफा दे सकता है भाई। केवल देखो मतलब एक रुपये से भी ये छोटा स्टॉक है। अगर आपने मान लीजिए कि हंड्रेड रुपीज़ लगा दिया है, ये छोटे निवेशक है फिफ्टी रुपीज़ भी लगा दिए हैं और छोड़ दिए दस साल के लिए, तो मतलब छोड़ सकते हैं एज ए पेनी स्टॉक्स के तौर पे। तो अगर आप ये देखना चाहते हो तो देख सकते हो यहाँ हाई क्वालिटी स्टॉक जो मेरा नेक्स्ट यूट्यूब चैनल है, सेकंड है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाके ये देख सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको पता चल ही जाएगा लगभग हंड्रेड रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक है और एट परसेंट के आस-, आसपास आपको इसमें आपको जंप देखने को मिला। जंप देखने को मिला, देखो तेजी में और जंप में फ़र्क होता है। तेजी का मतलब स्पीड भाग रहा और जंप का मतलब भाई यहाँ था और डायरेक्ट यहाँ चला गया, है कि नहीं है। तो उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो पिछले पाँच दिनों में देख सकते हैं ये मार्केट धड़ से क्या होता था, धड़ से ओपन होता है फिर ऊपर जाना स्टार्ट करता है, धड़ से ओपन होता है। देखिए ये अभी मार्केट ओपन हुआ है, मार्केट ओपन होने से यहाँ पर देखो तो लगभग फाइव परसेंट से ही है, केवल फाइव टू सिक्स परसेंट ये स्टॉक भागा है और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है एट परसेंट, तो टू परसेंट तो ये स्टॉक जो है पहले से ही जंप में ओपन होता है। और उसके बाद देखोगे तो पिछले, पिछले एक महीने में स्टॉक ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया, twenty seven percent approximately thirty percent के आसपास ये स्टॉक आपको रिटर्न देने की कोशिश कर रही है। और ये कौन सी कंपनी है तो देख सकते हैं steel authority of India limited, SAIL, सही है। अभी अगर आप देखोगे तो स्टील कंपनी कुछ ज़्यादा ही मुनाफा निकाल के दे रहे हैं, इनको अभी कोई भी इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा। हालांकि लास्ट टाइम जब को-, कोविड की वजह से गिरा था तो भी इनको बेनिफिट देखने को मिला था। और सबसे बड़ी चीज़ जो स्टील जो प्रोडक्ट होता है ना, इसके प्राइस में इंक्रीमेंट देखने को मिला, मतलब इसका प्राइस जो है, जो प्रोडक्ट का जो डिमांड है वो अगर इंक्रीज हुआ तो प्राइस भी स्टील का जो है इंक्रीज कर दिया गया। इससे होगा क्या कि भाई इनके रेवेन्यू में ये फर्क पड़ेगा, रेवेन्यू बढ़ेगा और ऊपर से नेट प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा। और ये देखोगे तो हो सकता है कि सरकार, ये देखो ये गवर्नमेंट की सबसे बड़ी कंपनी देखने को लगती है। और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो मीडियम टर्म में अगर आप देखना चाहते हो इस कंपनी का, सही है, जो टेक्सचर देखना चाहते हो of SAIL is very strong and higher bottom, जो फॉर्मेशन वगैरह बताया जाता है, ये पूरा टेक्निकली आपको बताया जा रहा है। Daily weekly chart indicates a strong possibility of another uptrend wave. तो यहाँ पर जो अगर चार्ट कंपनी का पूरा यहाँ पर आपको टेक्निकली बताया जा रहा है, ये टेक्निकली आपको बताया जा रहा है चार्ट को, वॉल्यूम को, ये सारी चीज़ों को देखने के बाद आपको बताया जा रहा है कि इसके बारे में, तो सेल अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में। और इसी में लोगों ने इंट्राडे में काफ़ी अच्छा बेनिफिट भी किया होगा इस स्टॉक में।
और एक दो दूसरा स्टील कंपनी है भाई, ये स्टील कंपनी कुछ ज़्यादा ही खास है। इसने जो कंपाउंडिंग कर दिखाया ना, इतना अगर मिले तो लोगों को लगता है कि भाई काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिला। देखो पहली बात मैं आपको बता दूं, ये कंपनी को ज़्यादा बेनिफिट क्यों होता है, क्योंकि ये हमारे इंडिया से बाहर में क्या करता है, ये क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है, इंपोर्ट नहीं करता। सही, इंपोर्ट और ये क्या होता है, देखो भाई अपने कंट्री में अगर आप किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन करते हो सही है, लेकिन अगर आप इसको एक्सपोर्ट करते हो हमारे देश से बाहर ले जाके अगर आप अपना खुद का प्रोडक्ट बेचते हो, इंडिया का जो प्रोडक्ट है, तो गवर्नमेंट आपको छूट देगी, पहली बात छूट देगी, और आपको ज़्यादा प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा। तो दोनों तरीके से इस कंपनी को प्रॉफिट देखने को मिला है, जिसका नाम है भाई जे एस डब्ल्यू स्टील। आप मानो चाहे मत मानो, लेकिन ये कंपनी टाटा से भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और बड़ी भैया। हाँ, टाटा की अगर देखो भाई, टाटा स्टील जब भी अपने स्टील और जब भी ये अपने प्रोडक्ट को सेल करता है तो उसका एक प्राइस होता है, प्राइस रेंज भाई इससे ज़्यादा लेता है जे एस डब्ल्यू, सही है। अब टाटा अगर देखेंगे, टाटा स्टील और जे एस डब्ल्यू स्टील ये दोनों जो है अभी ऑक्सीजन सिलेंडर जो है प्रोवाइड कर रहा है सभी को। ऑक्सीजन सिलेंडर जितना हो सकता है ये सफिशिएंट, मतलब जितनी हो सकती है रिलायंस इंडस्ट्री भी सफिशिएंट, मतलब ये सभी लोग योगदान दे रहे हैं। ये एक बहुत अच्छी बात है भाई। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये लोग फ्री में देने के लिए तैयार हैं। सोचो, फ्री में अपने देश के लोग हैं तभी दे रहे हैं, मतलब कंपनी के पास इतना ज़्यादा पैसा होगा, कैश फ्लो होगा तभी ये दे रही है। अगर कंपनी लॉस मेकिंग होती तो शायद नहीं देते, क्योंकि भाई लॉस मेकिंग कंपनी है आपका और आपके पास खुद ही पैसा नहीं है, आपके पास डेट भरा हुआ है, आप कहाँ से किसी चीज़ को कैसे किसी को भी फ्री में दे दोगे। तो वही चीज़ यहाँ अगर ये कंपनी अगर देखो तो ये कंपनी बहुत ही बड़ी चीज़ थी, देखोगे तो लगभग ये जे एस डब्ल्यू स्टील अगर आप देखोगे यहाँ तो इसकी जे एस डब्ल्यू स्टील की जो कंपाउंडिंग है ना, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। जे एस डब्ल्यू ने लगभग जब से है ये कंपनी तो काफ़ी अच्छा कंपाउंड कर दिखाया है पैसा। तो ये देखो, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना रखे हैं, ये जे एस डब्ल्यू स्टील है, सही है। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं कि अगर इसमें आपने केवल 1 लाख रुपया डाला होता तो कंपाउंडिंग आपका लगभग काफ़ी बड़ा होता, काफ़ी बड़ा कंपाउंडिंग होता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी में मैंने जो है जे एस डब्ल्यू स्टील के बारे में यहाँ पर बताया था आपको। अब आपने देखा होगा कि जो स्टील वाले जितने भी हैं इस सब में आपको मतलब कभी भी लॉस देखने को नहीं मिला अभी कोविड की वजह से भी। तो यहाँ पर हुआ क्या कि देखोगे अप्रैल में ये खबर आई थी, यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स अप्रैल में ये खबर आया था, जहाँ पर आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर देखोगे तो जुलाई यहाँ पर बताया two thousand twenty two reach seven thirty five dollar per share ton आपको बताया, सॉरी पर शेयर नहीं पर ton in March 2021 domestic steel price followed. यहाँ पर देख सकते हैं तो डोमेस्टिक जो स्टील है उसका जो प्राइस है थोड़ा इंक्रीज़ किया गया था। तो ये जो रेस किया गया था ना, इसके वजह से जो 15,341% अप फ्रॉम जी आपको बताया जा रहा है जुलाई 2020, इसके देख सकते हैं लगभग, तो इसी की वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा सारे स्टील वाले कंपनी में आपको तेज़ी देखने को मिली है। क्योंकि जब प्राइस इंक्रीज़ होता है किसी का प्रोडक्ट का भी तो भाई सोच समझ के इंक्रीज़ किया जाता है कि अगर प्रोडक्शन सही है, डिमांड मार्केट में है तो प्राइस इंक्रीज़ होगा, डिमांड नहीं है तो नहीं इंक्रीज़ होगा।
और उसी तरीके से टाटा स्टील भी अगर आप देखोगे तो इसने लगभग सारे 52 वीक हाई को तोड़ दिए हैं और एक लाइफ टाइम हाई बनाते हुए नजर आ रहा। और ये भी बहुत सारे ऑक्सीजन सिलेंडर जो है प्रोवाइड कर रहा बहुत ज़्यादा सही है, वो भी फ्री में। तो ये एक बहुत अच्छी बात है हमारी तरफ से। अगर ये एक महीने में देखो तो स्टॉक ने लगभग 17% तक का जंप देखने को मिला और 6 मंथ में भी ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ा। देखो जब लगभग 400 के आसपास ये स्टॉक दौड़ता था, अभी तो इसने लगभग अच्छा खासा लेवल तोड़ भी दिया, लगभग 900 का लेवल तोड़ दिया। तो ये अगर आप देखो तो इसका लाइफ टाइम का चार्ट देखो भाई, इसका मैक्सिमम, और ये अभी देखो मुझे लगता है ये सारे मैक्सिमम चार्ट को तोड़ना चाहता है। यहाँ अभी देखोगे तो स्टॉक लगभग लास्ट टाइम कितना गया था, 855 या 900 के आसपास गया था। देखिए 887 रुपीज़ तक गया था, देख सकते हैं। और अभी ये स्टॉक कहाँ तक दौड़ रहा तो लगभग 942 को क्रॉस कर दिया, मतलब ये थाउजेंड रुपीज़ को बढ़ते हुए आगे बढ़ सकता है। तो देखो ये जितने भी स्टील वाले कंपनी काफ़ी ज़्यादा डिमांड पर रहेंगे और कोविड की वजह से भाई ये लोग का भी मतलब पूरी तरीके से बिजनेस बंद नहीं होने वाला, क्योंकि देखो अगर लॉकडाउन लगता है तो भाई ये एक, जैसे कि ये क्या होगा, एक कॉमन मैन के लिए होगा भाई, और जो इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, किसी भी तरीके से इकोनॉमिक जोन होगा, उसको अफेक्ट नहीं किया जाएगा किसी भी तरीके से। तो मेरे हिसाब से ये सारे चीज़ों पे फोकस कर सकते हो। अभी हर जगह जो है अगर आप देखो तो स्टील, अगर आप मान लेते हैं कि निफ्टी में अगर आपको गिरावट भी देखने को मिलता है तो ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि स्टील वाले सारे सेक्टर जो है अपने आप को संभाल रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्म करने वाला भाई जिंदाल है, जिंदाल स्टील है, उसके बाद टाटा, उसके बाद आपको सेल या और भी छोटे-छोटे जो भी स्टील कंपनी वगैरह देखने को मिल जाएंगी वो सारे हैं। तो आप भी अपने हिसाब से देख लो आपको क्या सही और कौन सा बेस्ट लग रहा है। हालांकि देखो भाई मैं आपको बोलूँगा जो बेस्ट वन होगा वही खरीदो, जो कि जो लीडर होगा। लेजर को खरीदना जरूरी नहीं है जो पीछे से आते जाते रहते हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। नंबर वन ब्रोकरेज हाउस आपको देखने को मिला। मेरे हिसाब से आपको वहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिले, जैसे एंजल हो गया, कोटक हो गया। अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन ना करें तो हो सकता है आपके साथ फ्रॉड हो जाए, जैसे कारी ब्रोकरेज ने सारा पैसा और डीमेट अकाउंट लेके भाग गया था। एंजल में देखो तो एनएससी, बीएससी, म्यूचुअल फंड सभी कुछ खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं यहाँ पर। और डीमेट अकाउंट फ्री में होता है यहाँ पर, डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरनेट में जो हर जगह देखने को मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और ये लोग आपको ग्रुप में भी ऐड करते हैं जहाँ बताते हैं क्या खरीदना, बेचना, इंटरडे फ्यूचर ऑप्शन सब कुछ बताते हैं।